Hello class. Yesterday ma'am explain you this page. Okay, आपने देखा ना मैम ने आपको ये एक्सप्लेन किया। इसमें क्या था? She is a girl, she she is not going to school because it is a holiday. So what she is going to do? She is not going to watch TV. ये टीवी नहीं देखना चाहती है ना, because there is no electricity, light भी नहीं है इनके यहाँ। So what she is going to do? ये क्या करना चाहती है? She is going to listen her body. ठीक है, जो बॉडी में से साउंड आता है, she is going to listen today. Okay, तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा? हमें सबसे पहले क्वाइट होना होगा, बिल्कुल चुप, so that we can listen our own body. Okay बच्चा, और हम then she can hear her breath. ये सांस कैसे लेगी? इसने इसकी आवाज को हियर किया, in out in out. Okay, then she she can hear her heart beat also, है ना, इसने अपनी हार्ट बीट को भी लिसन किया। Now next ma'am going to explain you. Can fingers hear? क्या फिंगर फिंगर्स सुन सकती है? चलिए चेक करते हैं। And if I put my fingers on my wrist, wrist होती है बच्चा कलाई, रिस्ट क्या होती है? ये देखो इसने क्या टच किया हुआ है, अपनी रिस्ट को, है ना, अपनी कलाई को टच किया हुआ है। जहां हम वॉच पहनते हैं ना तो उसको बोलते हैं रिस्ट, जहां हम घड़ी पहनते हैं, है ना। Then I can hear my pulse. Pulse होती है धड़कन, पल्स क्या होती है? धड़कन। तो अगर इसने सबसे पहले क्या लिसन किया? अपनी ब्रीथ, जो ये सांस ले सकती है, फिर उसने अपना हार्ट बीट, है ना, और अब ये क्या कौन क्या चेक कर रही है? She put her fingers on wrist. आप भी अपनी फिंगर्स को अपनी कलाई पे रखो, जहां जहां आप वॉच पहनते हो, फिर आप सुनो, आपको वहां पे पल्स की आवाज आएगी, है ना, आपको धड़कन की आवाज आएगी, वहां भी दुब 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 करके वहां भी आपको साउंड आएगी। ओके बच्चा, आप इसको भी चेक करो। And I can hear myself laughing. जब हम हंसते हैं तब भी तो आवाज आती है, है ना। कैसे हंसते हैं हम? हा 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 हा। Clear? So I can hear myself laughing. जब मैं हंसती हूँ तो मैं उसकी आवाज भी सुन सकती हूँ। Okay, next, and crying boo means जब हम रोते हैं तो उसकी भी तो साउंड आएगी, है ना, तो उसकी साउंड भी she can hear. ये क्या सुन सकती है? अपनी लाफिंग की, ठीक है, जो उसका लाफिंग का साउंड है, हा हा हा, ये उसको भी सुन सकती है, है ना। एंड क्राइंग, ये कैसे रो रही है? बू, ठीक है? तो ये उसकी हियर भी, उसकी आवाज़ भी लिसन कर सकती है है ना? सुन सकती है। चलिए नेक्स्ट एंड क्लैपिंग जब हम क्लैपिंग करते हैं तो कैसे साउंड आता है? टप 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 क्लियर तो हम क्लैपिंग की आवाज़ भी सुन सकते हैं, है ना? Next and most of all I can hear my stomach rumbling R U M B rum L I N G ling rumbling I can hear my stomach rumbling जब हम भूखे होते हैं ना हंग्री होते हैं तो हमें भूख लगती है तो हमारे स्टमक में से आवाज़ आती है ना तो उसे क्या बोलते हैं? रम्बलिंग तो ये किसकी किसकी साउंड भी लिसन कर सकती है? रम्बलिंग जब हम भूखे होते हैं, हमारे पेट में से आवाज़ आती है ना good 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 तो ये उसकी आवाज़ भी सुन सकती है। ओके बच्चा? क्लियर अब वो रम्बलिंग करके कैसी आवाज़ आती है? Feed me feed me means मुझे खाना खिलाओ खाना खिलाओ, है ना? स्टमक में से आवाज़ आती है ना, गुड़ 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 गुड़। तो वो क्या कहता है? स्टमक क्या बोलता है? फ़ीड मी फ़ीड मी मुझे खाना खिलाओ, है ना? चलिए। क्या नोजेस here क्या नोज़ here कर सकता है, सुन सकता है? Let's see and my nose can hear jalebis frying in mother's kitchen उसकी नोज़ क्या हियर करती है? उसकी मम्मा क्या कुक कर रही है? जलेबीज। क्या कुक कर रही है इसकी मम्मा? जलेबीज। तो इसको, इसकी नोज़ से स्मेल आ रही है ना कि क्या मम्मा क्या बना रही है किचन में? फ्राई क्या कर रही है? Jalebi. It is fun listening to my body आज इसने बहुत इंजॉय किया है अपनी body को लिसन करके, है ना? She is very enjoying and now I want to hear my jaws chewing अच्छा अब मम्मा ने इसको जलेबी दी है हॉट हॉट जलेबीज है ना? Now she is eating अब ये खा रही है उस जलेबी को, ठीक है? जब हम कुछ भी चीज़ खाते हैं, कुछ भी फ़ूड खाते हैं तो हम उसको चबाते हैं ना? च्युइंग करते हैं, चबाते हैं तो इसको उसकी भी साउंड आ रही है अपनी body में से, है ना? अपने मुँह में से जॉज में से। And my stomach slurping slurping क्या होता है बच्चा? मैं मैम ने बताया था ना, जब हम कुछ भी साउंड कुछ भी हम लोग ईट करते हैं ड्रिंक करते हैं तो जो उसका साउंड आता है that is called slurping तो ये जलेबी खा रही है है ना? तो जलेबी खा के जब ये च्युइंग कर रही है, उसका साउंड और जब वो उसकी स्टमक में जा रहा है तो स्लर्पिंग का साउंड है ना? On mother's wonderful hot jalebis clear तो आपने देखा आज इस गर्ल ने क्या क्या एंजॉय किया? सबसे पहले तो आप मैम आपको एक बार और रिवाइज करा दें। सबसे पहले she can hear her breath. हम लोग अपनी body में क्या कर सकते हैं? नंबर वन ब्रीथ, हम सांस की आवाज सुन सकते हैं, ठीक है, in out in out. Then we can hear heart beating, हम अपनी हार्ट बीटिंग भी लिसन कर सकते हैं। This is number two. Then हम लोग हार्ट बीटिंग किया, then अपनी रिस्ट पर, अपनी कलाई पर जहां हम वॉच को बांधते हैं वहां आप टच करके देखोगे तो वहां भी आपको अपनी पल्स की साउंड आएगी। ओके बच्चा, क्राइंग जब हम रोते हैं तो उसकी साउंड आती है body में से, है ना। जब हम लाफ करते हैं उसकी हम लोग आवाज़ सुन सकते हैं, हम क्लैपिंग करते हैं उसकी आवाज़ सुन सकते हैं, ठीक है। जब हम हंग्री होते हैं, इसको जलेबी खाना था, she is feeling hungry, तो उसके स्टमक में से कैसी आवाज़ आ रही थी? Good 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 good, and that is called rumbling. उसे हम क्या बोलते हैं? रम्बलिंग। तो पेट में से कैसी आवाज़ आ रही थी? पेट क्या बोल रहा था? फीड मी, फीड मी, है ना, मुझे खाना दो, खाना दो। अच्छा, then जब वो जलेबी को चुई कर रही थी, च्यूइंग कर रही थी, चबा रही थी, तब उसका साउंड आ रहा था। स्टमक में जब वो ईट कर रही थी, ड्रिंक करती है, है ना, तो किसका साउंड आता है? स्लर्पिंग। तो आज आपने देखा, this is very interesting and this is very easy chapter also. Okay बच्चा, तो आज आपको क्या करना है? आज आपको मैम को सिर्फ एंड से लेकर जो ये साउंड है हार्ट बीटिंग का, डुडुम डुडुम डुडुम, यहाँ तक आपको मैम को रीड करके सुनाना है। ओके बच्चा, टेक केयर।